हेलो दोस्तों, आज आपको बता दें कि reflexive pronoun और emphatic pronoun में क्या अंतर होता है, दोनों का प्रयोग कब कहाँ करते हैं। जैसे जिसको हम कहते हैं सेल्फ प्रोनाउन, क्या कहते हैं? S E L F pronoun, P R O N O U N, self pronoun. क्या होता है सेल्फ प्रोनाउन? तो सेल्फ प्रोनाउन होता है जिस वैसे प्रोनाउन जिसके अंत में सेल्फ जोड़ करके सिंगुलर है तो प्लूरल है तो सेल्फ। जैसे मैं बता दूं कि reflexive pronoun L E X I V reflexive या emphatic E M P H A T I C emphatic pronoun P R O N O U N. तो मैं बता दूं कि आप reflexive pronoun या emphatic pronoun दोनों का निर्माण देखेंगे तो एक ही होगा। जैसे मैं बता दूं कि यदि माई के साथ सेल्फ जोड़ देंगे तो हो जाएगा माई सेल्फ, कॉमा our के साथ S E L V S जोड़ेंगे तो our self, O U R S E L V E S our self, your self Y O U R S E L F your self, comma your self होगा प्लूरल में Y O U R S E L V E S, singular में your self और प्लूरल में your self हो जाएगा। फिर आप देखेंगे himself H I M S E L F himself, क्योंकि ये सिंगुलर होता है। फिर देखेंगे herself H E R S E L F herself. फिर देखेंगे itself I T S E L F itself and themselves T H E M S E L V E S themselves. तो मैं बता दूं ये सभी के सभी क्या है, reflexive pronoun है, जो रिफ्लेक्सिव के साथ साथ emphatic का भी काम करते हैं। तो इस दोनों के सिचुएशन में फ़र्क होता है, अंतर ये होता है कि ये reflexive pronoun के रूप में कब काम किए जाएंगे और emphatic pronoun के रूप में कब काम किए जाएंगे। तो मैं बता दूं कि रूल नंबर वन में बता दें पहले reflexive pronoun R E F L E X I V E reflexive pronoun P R O N O U N reflexive pronoun. तो reflexive pronoun का प्रयोग कैसे होगा, किस सेंस में होगा? तो मैं बता दूं कि कर्ता यानी कि सब्जेक्ट जब किसी काम को करता है, यानी कि सब्जेक्ट द्वारा किए गए काम का फल ठीक किसी दूसरे पर ना पड़ के सब्जेक्ट के ऊपर ही पड़ जाता है, यानी कि डूअर जो उस वर्ग का उस काम को किया है, उस काम को करने का जो परिणाम होगा, रिजल्ट होगा, वो खुद उसके ऊपर ही पड़ जाता है। यानी कि एक ही व्यक्ति होगा, एक ही व्यक्ति होगा जो सब्जेक्ट भी होगा और ऑब्जेक्ट भी होगा। एक ही व्यक्ति होगा जो सब्जेक्ट भी होगा और ऑब्जेक्ट भी होगा। तो इस सिचुएशन में reflexive pronoun का प्रयोग किया जाएगा। तो मैं बता दूं कि इसमें reflexive pronoun का प्रयोग कैसे होगा। जैसे एक हिंदी का वाक्य मैं बताता हूं कि शीला ने अपने आप को धोखा दिया। मैं एक हिंदी वाक्य लिखता हूं, शीला ने अपने आप को धोखा दिया। शीला ने अपने आप को धोखा दिया। तो ध्यान रखेंगे जी शीला जो है ये काम की धोखा देने के, और इसका परिणाम भी किसको पड़ा, तो खुद को पड़ा, अपने आप को ही इसका परिणाम मिला। तो हम इसको क्या कह सकते हैं, Sheela S H double E L A या I L A भी कर सकते हैं, यानी Sheela decisive D E C E I V E D deceived कर देंगे, सिंपल पास्ट टेंस का वाक्य है। तो शीला डिसीव्ड किसको, अपने आप को, तो हो जाएगा herself, H E R S E L F. Sheila deceived herself, Sheila ने खुद को धोखा दिया, अपने आप को धोखा दिया। अब ध्यान देंगे दूसरा वाक्य में बता दूं तो कहेंगे लड़के, लड़के अपने आप झगड़ रहे थे, कह सकते हैं अपने आप, अपने आप झगड़ रहे थे, लड़के अपने आप झगड़ रहे थे। तो क्या कर देंगे इसको English में, तो कह सकते हैं the boys, the boys B O Y S, the boys were W E R E, the boys were quarrelling, Q U A R Q U A double R double L I N G, quarrelling among A M O N G among, और कहाँ, तो अपने में, तो themselves T H E M S E L V E S, यानी कि ये जो लड़के थे ये खुद में झगड़ रहे थे, अपने आप में झगड़ा कर रहे थे। आगे मैं बता दूं तो जब इसका प्रयोग हम emphatic pronoun के रूप में करेंगे, कैसे करेंगे, emphatic pronoun के रूप में, E M P H A T I C emphatic pronoun, P R O N O U N, emphatic pronoun के रूप में यूज करेंगे तो क्या होगा? तो emphatic pronoun का प्रयोग कब करते हैं? तो कहते हैं जब reflexive pronoun को वाक्य में नाउन या प्रोनाउन पर जोर देने के लिए, नाउन या प्रोनाउन पर जोर देने के लिए यानी दबाव डालने के अर्थ में प्रयोग किया जाता है, तब उसे emphatic pronoun कहा जाता है, यानी है reflexive pronoun ही। emphatic pronoun का प्रयोग emphatic तब माना जाता है जब वाक्य में किसी नाउन या प्रोनाउन पर जोर देने के लिए आता है। तो मैं एग्जांपल बता दूं एक दो, जैसे मैं, मैं स्वयं इसे किया, अगर मैंने, मैं कह दूं कि मैंने, मैंने स्वयं, मैंने स्वयं इसे, मैंने स्वयं इसे किया, तो हम इसको English में कैसे कहें, क्या कह सकते हैं? तो हम कह सकते हैं I myself, M Y S E L F, I myself did, did it. तो ध्यान रखते हैं, ध्यान रख सकते हैं यहाँ पर कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद, यानी कि उस पर सब्जेक्ट पर जोर देने के लिए आया है कि इस काम को जो किया है वो कर्ता नहीं किया है, किसी और ने नहीं, और कर्ता ने खुद किया है, स्वयं किया है, इस काम को किसी और ने नहीं किया है। तो अभी यहाँ पर जो है ये हो जाएगा आपका emphatic pronoun. और यहाँ जो आपने देखा यहाँ पर ये reflexive pronoun जैसे शीला डिसीज हर सेल्फ, ये है आर पी reflexive pronoun. यहाँ पे the quarrelling themselves ये आर पी है reflexive pronoun, लेकिन यहाँ पर my self E P है, emphatic pronoun है, क्योंकि ये सब्जेक्ट के ऊपर बल दे रहा है, सब्जेक्ट के ऊपर दबाव बना रहा है। एक और वाक्य लिखे मैं आपको दिखा दूं, जैसे मैंने स्वयं इसे देखा, अगर मैं कहूँ मैंने, मैंने खुद, खुद इसे, मैंने खुद इसे देखा, अगर इसको English में ट्रांसलेट करूँ तो कैसे होगा, जैसे देखोगे तो मैं कह सकता हूँ कि मैंने खुद इसे देखा को English में क्या कहेंगे, तो हो जाएगा आई, और फिर अपने आप पर जोर देने के, के लिए क्या करेंगे आप, तो my self हो जाएगा, M Y S E L F, I myself, और क्या किया आपने देखा, तो सी का सौ हो जाएगा एस ए डब्ल्यू सौ, और किसे इसे तो हो जाएगा it, I myself saw it, यानी मैंने इसे खुद देखा। यहाँ पर आपका ये जो my self है ये ई पी है, emphatic pronoun का कार्य कर रहे हैं। जैसे हम स्वयं इसे किए, उसने स्वयं मुझे अपमानित किया, अगर इस प्रकार का सेंटेंस है तो क्या कहेंगे, उसमें emphatic pronoun का प्रयोग है। जैसे उसने, उसने खुद, उसने खुद मुझे, उसने खुद मुझे अपमानित किया, अपमानित किया। तो इसको English में क्या कहेंगे? तो इसको English में कहेंगे कि ही हिमसेल्फ, क्या बोलेंगे? He himself, H I M S E L F, he himself insulted, I N S I N S U L T E D, insulted, he himself insulted और मी यानी मुझे, उसने खुद मुझे अपमानित किया। यहाँ पर हिमसेल्फ जो है आप ये देखेंगे कि ये ईपी है, emphatic pronoun, reflexive pronoun नहीं है। आगे मैं बता दूं कि अगर है कि लीला खुद, खुद वहाँ थी, अगर मैं बता दूं कि वे स्वयं घर जलाएं, इस प्रकार का मीनिंग हो जाएगा। तो देखिए वे स्वयं घर जलाएं, तो English में क्या कहेंगे? English में कहेंगे they themselves, T H E M S E L V E S, they themselves burnt, B U R N T, burnt the houses, burnt the house, H O U S E, H O U S E. और मैं बता दूं कि एक से अधिक घर हुआ तो हाउसेज कर देंगे फुल स्टॉप। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि emphatic pronoun, reflexive pronoun है एक ही, दोनों का फॉर्मेशन एक ही तरह से होता है। देखने में आपको लग गया कि यही है reflexive pronoun और emphatic pronoun, लेकिन यदि आप इसको reflexive pronoun के रूप में यूज़ करिएगा तो ये वैसे परिस्थिति में यूज होगा जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक ही व्यक्ति होगा, तो reflexive pronoun का प्रयोग करेंगे। और यदि किसी सब्जेक्ट या यानी नाउन या प्रोनाउन पर जोर देने के लिए, प्रेशर देने के लिए, एम्फेसाइज करने के लिए उस पर अगर हम यूज़ करना चाहें तो उस समय में क्या होती है कि emphatic pronoun का कार्य करता है वो reflexive pronoun, तो उसे आप emphatic pronoun कहेंगे। तो इस प्रकार से मैं आगे भी बताता रहूँगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, S U B S C R I B E, subscribe my channel, my channel C H A double N E L channel. और क्या है मेरे चैनल का नाम, तो बता दें आपको कि English, E N G L I S H English Express, E X P R E double S English Express, Arjun A R J U N ARJUN SIR. तो ये आपका यूट्यूब चैनल है। प्लीज़ यदि पहली बार आप इस पर हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ घंटी दबाना ना भूलेंगे, बेल आइकन कॉल नोटिफिकेशन रख लेंगे। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।